आप सभी का स्वागत है। ये हमारे किसान ओमकार त्यागी जी हैं। इन्होंने कोसा तेरह दो सौ पैंतीस गन्ने की जो प्रजाति है, इसको नर्सरी उगा करके लगाया था। इसका वीडियो हमने आखिरी में दिखाया है और इसको पहले भी हम आपको बना चुके हैं। इसकी जो ख़ास बात है कि इसको अप्रैल के महीने में लगाया गया, जिसके कारण ये बीज के लिए बहुत उपयुक्त है। चूँकि अगर आपकी नर्सरी आठ नौ महीने की पुरानी हो, यानी पौध, जो गन्ने की पौध है जिसको हम बीज के लिए चुनाव करते हैं, अगर आठ नौ महीने पुराना हो तो उसका बीज ज़्यादा अच्छा माना जाता है। क्योंकि इन्होंने एक एक बड को ट्रीट करके फिर उसको पौध के रूप में पोल्ट्री में तैयार किया और 30 से 35 दिन बाद इसको लगाया है। एक अप्रैल के आसपास की ये प्लांटिंग है। उस समय का जो वीडियो है प्लांटिंग का और नर्सरी उगाने का, वह मैंने आखिरी में डाला है, जिसको आप देख सकते हैं। दो प्रजातियाँ हैं, सी ओ एल के चौदह दो सौ एक और सी ओ एस तेरह दो सौ पैंतीस। तेरह दो सौ पैंतीस ऐसी प्रजाति है जो आप कहीं पर भी लगा सकते हैं। बहुत निचले जो जगहें हैं जहाँ पर वाटर लॉगिंग ज़्यादा होती है वहाँ पर न लगाएँ। ऐसी जगहों पर आप सी ओ एल के चौदह दो सौ एक लगा सकते हैं। सी ओ एल के चौदह दो सौ एक ऐसी प्रजाति है जिसमें अगर फर्टिलाइजेशन आपका अच्छा है, यानी खाद आप बेहतर डालते हैं, तो ये प्रजाति गन्ने की जो उपज है उसको बहुत अच्छा दे सकती है। और इसमें जो ख़ास बात है कि इसका जो गुड़ है गोल्डन कलर का होता है और लॉजिंग नहीं होती है। अगर गन्ने की हम बधाई नहीं कर पाते हैं तो ये वैरायटी हमारी गिरती नहीं है। तो इस तरीके से कम लागत में इस वैरायटी को ख़ास तौर से अगर ऑर्गेनिक विधि से गन्ने का उत्पादन करना चाहें तब भी हम कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से इसकी पौध तैयार की गई थी। इसका वीडियो मैंने पहले डाला है, आप अगर ढूंढेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा। पॉलीथीन से ढक करके और ट्रे में इसको तैयार किया गया। एक एक पौध को खेत में लगा करके फिर यह बीज तैयार किया गया है जो एक अप्रैल को लगाया गया है। अप्रैल से अगर आप जोड़ लें तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर में अगर आप लगाते हैं तो छः सात महीने का बीज आपका ये तैयार हो जाएगा। अगर इसको आप बाद में फरवरी मार्च में लगाना चाहते हैं तब भी ये बीज आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसको आप लगा सकते हैं। किसान भाइयों, ये दोनों प्रजातियां जब हमारे सी ओ जीरो दो सौ अड़तीस गन्ने की प्रजाति में जहां एक और रेड रॉट और टॉप बोरर लगा हुआ हुआ है, ऐसी दशा में इन दोनों प्रजातियों को विकल्प के रूप में आप लगा सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि सी ओ एल के चौदह दो सौ एक वाटर लॉगिंग जहाँ पर है वहाँ पे लगा सकते हैं, जहाँ पे गन्ने की गिरने की संभावना रहती है वहाँ लगा सकते हैं, और जहाँ पर आप हैवी फर्टिलाइजेशन यानी ज़्यादा खाद दे सकते हैं, ख़ासतौर से गोबर की सड़ी खाद, वहाँ पर लगा सकते हैं। गुड़ अगर बनाते हैं आप, जैगरी बनाते हैं, तो उसका गुड़ गोल्डन कलर का होता है तो इस वैरायटी को आप लगा सकते हैं। और ऑर्गेनिक खेती जहाँ करते हैं, यानी जहाँ पर रासायनिक जो पेस्टिसाइड हैं और कीटनाशक हैं, उनका प्रयोग नहीं करना चाहते हैं तो ऐसी जगहों पर इस वैरायटी को, यानी सी ओ एल के चौदह दो सौ एक को लगा सकते हैं। तेरह दो सौ पैंतीस की बढ़वार सी ओ एल के चौदह दो सौ एक की तुलना में ज़्यादा होती है। दोनों वैरायटियों की टिलरिंग अच्छी है, जर्मिनेशन अच्छा है और रेटूनिंग बहुत अच्छी है, यानी जो पेड़ी है वह भी बहुत अच्छी होती है। थोड़ा सा गन्ना चौदह दो सौ एक का पतला है और अगर हम बात करें तेरह दो सौ पैंतीस की तो इसका गन्ना थोड़ा सा मोटा है, लेकिन ये दोनों प्रजातियाँ किसानों के लिए अच्छी हैं, इसलिए कि जो तेरह दो सौ पैंतीस प्रजाति है इसको आप चाहे बलुई मिट्टी हो, चाहे दोमट मिट्टी हो और चाहे क्ले सॉइल हो, सभी में लगा सकते हैं, सब में चलती है। इसकी जो पोर की लंबाई है वो ऊपर से नीचे तक बराबर है। गन्ने की मोटाई सी ओ एल के चौदह दो सौ एक की तुलना में ज़्यादा है, अच्छी है, रिकवरी अच्छी है। दोनों शीघ्र प्रजातियां हैं, लेकिन अगर हम सॉफ्टनेस की बात करें तो तेरह दो सौ पैंतीस ज़्यादा सॉफ्ट वैरायटी है। एक इसमें समस्या है कि स्प्राउटिंग हो जाती है। ध्यान रखें कि जो फर्टिलाइजेशन में यूरिया का डोज ज़्यादा ना डालने पाएँ और साथ ही में डीलीफिंग ना करें, यानी जो सूखी पत्ती है उनको ना हटाएं। तेरह दो सौ पैंतीस में आपको कभी-कभी सी ओ एल के चौदह सौ एक में दिखेगा कि बहुत ज़्यादा बैक्स लगा हुआ है नीचे, तो ये वैरायटी का एक करेक्टर है और इस बैक्स की वजह से आप ये न सोचें कि इस वैरायटी में मिली बग लगा हुआ है। किसान भाइयों, ऐसी ये प्रजाति है सी ओ एल के चौदह दो सौ एक, जो काफ़ी हार्ड प्रजाति है। नीचे का गन्ना जो उसकी पोर हैं छोटी होती हैं, गांठें छोटी-छोटी होती हैं, जिसके कारण इसकी पेड़ी अच्छी होती है और गन्ना गिरता नहीं, चूँकि जब पोर हमारी छोटी होगी और गांठें नज़दीक होंगी तो गन्ना गिरता नहीं है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी किसान भाई इसको देख करके और दोनों प्रजातियों को लगा सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।